अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको यूट्यूब चैनल इंग्लिश Literature पर वेलकम कहती हूँ। जैसा कि हम लोगों ने ए पी ए साइटेशन की सीरीज़ शुरू की थी, हम सीख रहे थे कि ए पी ए साइटेशन करते कैसे हैं। ये हमारा नेक्स्ट लेक्चर है उसी टॉपिक के ऊपर, ए पी ए साइटेशन के ऊपर, जिसमें हम लोग देखेंगे कि हम जब भी रिसर्च पेपर या थीसिस या कोई भी रिसर्च वर्क लिख रहे होते हैं तो उसमें हमने जब कोटेशन ऐड करनी होती है तो उस कोटेशन की साइटेशन कैसे करते हैं, हमने आज के लेक्चर के अंदर इसके ऊपर बात करनी है। जैसे कि आप लोग
स्क्रीन पे टॉपिक भी देख रहे हैं, साइटेशन ऑफ कोटेशन। तो एनी हाउ स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। जब भी हम लोग
एक डायरेक्ट कोटेशन यूज़ कर रहे होते हैं और हमने उसकी ए पी ए साइटेशन करनी होती है तो उसमें तीन चीज़ें मैटर करती हैं। नंबर वन, ऑथर का last name. Number two, year of publication, मतलब जिस ईयर में वो वर्क पब्लिश हुआ था, जहाँ से हमने कोटेशन कोट की है या ऐड की है। और उसके अलावा पेज नंबर, जिस पेज से वो कोटेशन ली गई है वो वाला पेज नंबर। और इन सबको हम लोग कॉमास पुट करके सेपरेट करते हैं। प्रैक्टिकल में मैं आपको आगे बताऊंगी इसका कि किस तरह से हम सारा कुछ करते हैं, कैसे अप्लाई करते हैं इसको। और हम जो कोटेशन अब लिखने जा रहे हैं, फॉर एग्जांपल वो कोटेशन अगर एक ही पेज पे है तो हम लोग सिर्फ सिंगल पी डालेंगे। अगर वो पेज नंबर वन और टू दो पेजेस पे आ रही है तो हम डबल पी लिखेंगे, जैसे कि यहाँ पे देखें डबल पी।
अब जब हम ए पी ए साइटेशन कर रहे होते हैं, जो इन टेक्स्ट साइटेशन होती है वो पैरेंथेटिकल भी होती है और नैरेटिव भी होती है। पैरेंथेटिकल कैसे? मतलब जो कि ब्रैकेट्स के अंदर लिखी जाती है।
और नैरेटिव कैसे? जिसके अंदर थोड़ी बहुत नरेशन की, जैसे जैसे कि राइटर का नाम पहले लिख दिया और बुक का नाम पहले लिख दिया। जैसे स्क्रीन पे देखिए, मैंने फर्दर बताया इसको, मतलब फर्दर डिफाइन किया हुआ है कि जो पैराथेटिकल पैरेंथेटिकल साइटेशन होती है उसके अंदर आप जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो सारे के सारे पैरेंथेसिस के अंदर लिखते हो कोटेशन के बाद में, यानी कि ऐसे पूरी सारी इन्फॉर्मेशन और ये ऐसे quotation close, sorry parenthesis close. लेकिन जब आप नैरेटिव साइटेशन कर रहे होते हो तो उसमें आप क्या करते हो कि ऑथर का नाम पहले लिख देते हो अपने सेंटेंस के अंदर ही, कि for example Bhabha says that in his book, whatever the name of book, ठीक है, जो भी किताब का नाम है। लेकिन भाभा का जब आपने नाम लिख लिया सेंटेंस के अंदर ही, साथ ही आप भाभा के साथ ब्रैकेट में जो उस बुक का ईयर ऑफ पब्लिकेशन है वो लिखोगे। फिर जब आपने ऑथर का नाम लिख लिया, ईयर ऑफ पब्लिकेशन के साथ उसका नाम लिख लिया, तो जब कोटेशन फिर उसके बाद आपकी ख़त्म हो गई, आप एंड पे नंबर लिखोगे पेज का। कैसे, इसका प्रैक्टिकल हम लोग आगे लाजमी देखेंगे। और इम्पॉर्टेंट पॉइंट, जो पंक्चुएशन मार्क होते हैं जैसे कि periods and commas are placed after the citation, हमेशा साइटेशन के बाद लगाए जाते हैं, यानी कि पेज नंबर लिख लिया तो पेज नंबर लिखने के बाद आपने फुल स्टॉप लगाना है।
कोटेशन मार्क के अंदर नहीं लिखे जाते। अब फॉर एग्जांपल, यानी कि आपने देख लिया एपीए साइटेशन जब हम कोटेशन के करते हैं उसके दो मेथड होते हैं, एक है पैरेंथेसिस वाला और एक है नैरेटिव वाला। अब देखें उनकी practical examples. For example number one देखें, evolution is a gradual process that, अब हम कोटेशन ऐड कर रहे हैं, can act only by very short and slow steps, quotation close. अब हमने क्या यहाँ पे यूज़ किया है, पैरेंथेटिकल मेथड यूज़ किया है। डार्विन, उसकी बुक का पब्लिकेशन, फिर पेज नंबर, ठीक है। डार्विन का नेम लिखा, कोमा लगाया, बुक की पब्लिकेशन डेट लिखी, कोमा लगाया, सिंगल पी क्योंकि एक ही पेज पे कोटेशन है, पी लिखा, फुल स्टॉप लगा के डेट लगा के, जो सॉरी जो पेज का नंबर है वो लिख के हम लोगों ने इसको क्लोज कर दिया और एंड पे देखें हमने फुल स्टॉप लगाया है, ठीक है। कि कोटेशन से पहले हम लोगों ने फुल स्टॉप नहीं लगाया, रेफरेंस ऐड करने के बाद फुल स्टॉप लगाया है। तो ये हो गया एक पैरेंथेटिकल मेथड। अब दूसरा देखें नैरेटिव वाला, डार्विन पब्लिकेशन डेट आ गई, डार्विन एक्सप्लेन्स दैट एवोल्यूशन। अब क्या हो गया, हम सेंटेंस बनाया है, सेंटेंस में ही हम लोगों ने राइटर का लास्ट नेम लिख दिया, पब्लिकेशन डेट लिख दी, फिर हम लोगों ने कोटेशन ऐड की, can evolution can act only by very short and slow steps. Quotation खत्म हो गई, हमने फिर पेज नंबर डाल के फुल स्टॉप लगा दिया, ठीक है। तो ये सेकंड मेथड था एपीए साइटेशन का। ये दोनों ही एपीए साइटेशन के मेथड हैं जिसमें हम लोग कोटेशन को साइट कैसे करते हैं वो बताया गया है। एक पैरेंथेटिकल है, दूसरा नैरेटिव है। पैरेंथेटिकल फर्स्ट वन कि हम लोगों ने जब कोटेशन लिख ली, कोटेशन लिखने के बाद एंड पे लिखना है राइटर का लास्ट नेम, फिर हमने लिखना है जो डेट ऑफ पब्लिकेशन है वर्क की वो, और पेज नंबर ऐड कर देना है। जबकि नैरेटिव में क्या किया हम लोगों ने, जो राइटर का लास्ट नेम है वो और डेट ऑफ पब्लिकेशन पहले ही सेंटेंस में डाल दी, फिर कोटेशन ऐड करने के बाद एंड पे पेज नंबर लिखा और फुल स्टॉप लगा दिया। ऐसी एक और कोटेशन देखें, the ability to think critically is needed in the revolutionary age of technological change. Quotation खत्म हुई है, फिर किसकी है, last name Lee, publication date 2017 और पेज नंबर 82, यहाँ पे फुल स्टॉप भी आएगा, ठीक है। तो ये कौन सा मेथड यूज हुआ है, पैरेंथेटिकल मेथड यूज हुआ है। नेक्स्ट देखें, हम लोगों ने जब पेपर लिखना है, रिसर्च पेपर लिखना है या थीसिस लिखना है, जो भी है, whatever we are going to write, तो हम लोगों ने इसको किस तरह से लिखना है। अब हमने पैराग्राफ शुरू किया, फॉर एग्जांपल ये हमारा पैराग्राफ है, इंस्पाइट ऑफ डिफरेंस बिटवीन वगैरह वगैरह। हमने पैराग्राफ को इंटेंट फॉर्म में शुरू किया, यानी कि एक टैब दबा दे लिखने से पहले। इंटेंट फॉर्म में शुरू करने के बाद जब हम एंड पे आए तो हमने लिखा Robin Cohen states in global diaspora 1997। अब क्या हो गया, यहाँ पे हमारे पास जो राइटर था उसका नाम भी आ गया सेंटेंस के अंदर और जो वर्क है उसकी डेट ऑफ पब्लिकेशन भी आ गई।
ठीक है, यानी कि हमारे पास नैरेटिव मेथड यूज़ किया गया है एपीए साइटेशन का। फिर हम लोगों ने एक स्पेस देनी है, सॉरी एंटर, जगह छोड़नी है, ये लाइन छोड़ने के बाद नेक्स्ट लाइन से अपनी कोटेशन शुरू करनी है। कोटेशन हम लोगों ने मिड में लिखनी है, यानी कि शुरू पे स्टार्टिंग पे ना हो, मिड में हो, मिड में कोटेशन करनी है हम लोगों ने। और मिड में कोटेशन लिखने के बाद क्योंकि हम लोगों ने राइटर का नाम और उसकी डेट ऑफ पब्लिकेशन जो वर्क की थी वो सेंटेंस में ही लिख ली स्टार्टिंग पे, तो हम यहाँ पे पेज नंबर लिख के फुल स्टॉप लगा देंगे। समझ लग गई? ये कौन सा मेथड था? एपीए साइटेशन का नैरेटिव मेथड था। तो कोटेशन हम लोगों ने कैसे ऐड करनी है रिसर्च पेपर में या थीसिस के अंदर, तो इसका तरीका ये कि हम जो पैराग्राफ लिख रहे हैं इंटेंट फॉर्म में पैराग्राफ लिखते हुए जब हम लोगों ने एंड पे लिख दिया कि ये राइटर ने ये ये कहा है, उसके बुक की पब्लिकेशन डेट लिख दी, फिर हम लोगों ने एंटर प्रेस करना है, मतलब स्पेस देनी है, एक लाइन खाली छोड़नी है। एक लाइन खाली छोड़ने के बाद नेक्स्ट लाइन से शुरू करना है, अपनी कोटेशन को अपने सेंटर में लिखना है और सेंटर में लिखने के बाद एंड पे पेज नंबर डाल के फुल स्टॉप लगा दिया, नैरेटिव मेथड हो गया है हमारा। और फॉर एग्जांपल अगर हम ये राइटर का नाम यहाँ पे ना लिखते, ना ही पब्लिकेशन डेट लिखते, तो हमने इसको कैसे लिखना था? हमने इसको पैरेंथेसिस मेथड में लिखना था, मतलब राइटर का लास्ट नेम कोहन लिखते हम, फिर उसके बाद हम लोग 1997 लिखते, फिर हम लोग पी लिख के 2 लिख देते और कोहन के बाद हम कोमा लगाते, 1997 के बाद हम कोमा लगाते और फिर पी टू लिखते इस तरह से। क्लियर है आपको? ऐसे राइटर का last name, date of publication, page number और हमारी पैरेंथेसिस जो हमने क्लोज कर दी। नेक्स्ट एक और एग्जाम्पल देख लें। सॉरी, एग्जाम्पल देखने की बजाय मैं आपको ना एक टास्क देने वाली हूँ। हमारे पास फॉर एग्जाम्पल जो ऑथर है उसका लास्ट नेम है भाभा, ये मैंने होमी के भाभा का नाम लिखा है। उनकी बुक है the location of culture, publication date है 1994, पेज नंबर है 160, वहाँ से मैंने कोटेशन उठाई है। It is the name for the strategic reversal of the process of domination through disavowal. ठीक है, अब डिसअवॉल मैंने यहाँ पे कोटेशन डाल दी। अब आपने क्या करना है, आपने ये मैंने कोटेशन भी बता दिया आपको क्या है, मैंने पेज नंबर, पब्लिकेशन डेट भी बता दिया, पेज नंबर भी बता दिया, राइटर का नाम भी बता दिया। अब आपने इसकी साइटेशन करनी है एपीए फॉर्मेट में, अपने बेशक कॉपी के ऊपर कर लें, जहाँ मर्जी कर लें। और साइटेशन करने के बाद क्या करना है आपने, उसको चेक करना है कि आपने ठीक की है कि नहीं की। ठीक किस तरह से देखना है, मतलब यहाँ पे एग्जाम्पल जो मैंने दिए हैं उन एग्जाम्पल्स के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा, या आप कमेंट में बता दीजिएगा, मैं वहाँ पे भी चेक करके आपको बता दूंगी कि एक्यूरेट है या नहीं है। और करनी किस तरह से है, आपने पैरेंथेटिकल मेथड भी यूज़ करना है और नैरेटिव मेथड भी यूज़ करना है, दोनों मेथड यूज़ करके आपने साइटेशन करके चेक करना है कि आपको ये करनी आई है कि नहीं आई। तो I hope कि आपको कोटेशन की साइटेशन अच्छे से आ गई होगी और काफ़ी हेल्प रही रही होगी आपको इस वीडियो के थ्रू। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक दुआओं में खास याद रखिएगा। वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, वीडियो को लाइक भी करिएगा, कमेंट में बताइएगा वीडियो कैसी लगी, और आपको मजीद ऐसी वीडियो चाहिए तो ज़रूर कमेंट में बताइएगा, और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, अल्लाह हाफिज़।